संबोधि का मतलब होता है सम्यक बोधपूर्वक जीना। मुक्ति के द्वार पर व्यक्ति तभी पहुंच पाता है जब व्यक्ति सम्यक बोधपूर्वक जीता है। सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक चरित्र, ये व्यक्ति का मोक्ष का मार्ग होता है। अगर इन तीनों को किसी एक शब्द में अभिव्यक्त करना हो तो उसका नाम संबोधि है। सम्यक दर्शन को, सम्यक ज्ञान को और सम्यक चरित्र को बहुत मीठा शब्द है। भगवान श्री महावीर ने भी इस शब्द का प्रयोग किया। मैं आपको कैसे बताऊं, साढ़े बारह वर्ष तक भगवान श्री महावीर ने अखंड मौन रखा था और उस अखंड मौन के दौरान अपने पूरे साधना काल में केवल एक बार उन्होंने अपना मुंह खोला था और एक बार जब मुंह खोला था उन्होंने इसी एक शब्द का इस्तेमाल किया था और वह है संबोधि। और यह शब्द का इस्तेमाल उन्होंने तब किया था जब चंड कौशिक, आपने भगवान श्री महावीर का एक चित्र देखा होगा जिसमें एक नागराज भगवान के अंगूठे पे डंक मार रहा है, देखा है ना? याद है सबने? कभी झांकियों में या चित्रों में देखा होगा। मैं बताना चाहता हूं कि संबोधि व्यक्ति की चेतना में क्या परिणाम दे सकती है कि जब वो एक नागराज अंगूठे पे डंक मारता है, अबोधपूर्वक जीवन जिए तो किस तरह व्यक्ति का परिणाम आता है और संबोधि से जीवन जिए तो कैसे परिणाम आता है। अबोधपूर्वक जीवन जिए तो साधु और श्रावक में सांप के रूप में पैदा हो जाता है और संबोधि के साथ जीवन जिए तो सांप भी देवता की योनि में चला जाता है। एक सांप भगवान श्री महावीर के अंगूठे पे डंक मारता है। देखा ये चित्र? किस किस ने देखा है? हाथ खड़ा करो। सबने देखा है। अब मैं आपको बता दूं, सांप का नाम होता है चंडकौशिक। वो जो नागराज है, जो महाभयंकर विषधर, उसके भीतर इतना जहर है, इतना जहर है जितना हम लोगों के भीतर भरा हुआ है, उतना जहर उस नागराज के भीतर है और इतना जहर भरा हुआ है कि वो अंगूठे पे डंक ना मारे, वो दूर से भी अगर फुफकार मार दे तो सामने वाले व्यक्ति के शरीर में जहर का प्रवेश हो जाता है। इतना महाभयंकर विषधर सांप वो भगवान महावीर के अंगूठे पे डंक मारता है। होता यह है कि महावीर यात्रा कर रहे हैं, पदयात्रा कर रहे हैं और तभी दो पगडंडियां आती है। वो राहगीरों से पूछते हैं, भाई मुझे उत्तर वाचाल, गांव का नाम क्या है? उत्तर वाचाल, ये बिहार के गांव का एक नाम था उस समय। मुझे उत्तर वाचाल की तरफ जाना है तो कौन सा रास्ता नजदीक रहेगा? लोग कहते हैं देखो बाबा समझ लो, रास्ते दोनों ही उत्तर वाचाल जाते हैं, इस रास्ते जाओगे तो दुगुना रास्ता है और इस रास्ते जाओगे तो आधा रास्ता है, मतलब इधर से जाओगे तो आठ मील है और इधर से जाओगे तो चार मील है। तो आप क्या चाहेंगे? पैदल चलना है तो किधर से जाए? तय है ना भाई, पैदल चलने वाला आदमी तो एक एक पग पग को भी देखकर कदम बढ़ाता है, भाई कितना कम में कम हो जाए। पर जैसे ही महावीर उधर चलना चाहते हैं कि वो राहगीर कहते हैं बाबा रुको, इतने से में आगे मत जाओ, आठ किलोमीटर आठ मील वाले रास्ते जाओगे तो पहुंच जाओगे, और चार मील रास्ते रह जाओगे तो ऊपर पहुंच जाओगे। तो समझे नहीं भाई ये क्या बात कर रहे हो? कि हाँ ये ये गारंटी है, इधर वाले रास्ते जाता है जो व्यक्ति आठ मील से वो गांव पहुंचता है, और जो चार मील वाले रास्ते से जाता है वो कहां पहुंचता है? ऊपर पहुंच जाता है। तो आपको कहां जाना है? उन्होंने कहा भाई मुझे तो गांव जाना है, आगे यात्रा करनी है। तो बाबा फिर इधर से जाओ। तो महावीर पूछते हैं ऐसी क्या बात है कि हमें इधर से जाने से रोका जा रहा है? तब वो लोग कहते हैं बाबा इधर से जाओगे ना तो एक महाभयंकर विषधर सांप रहता है, इतना भयंकर जहरीला कि पत्ते भी वहां पर सूख गए हैं, पेड़ की लकड़ियां भी वहां पर सूखी हुई है, पूरा जंगल कंकाल बना हुआ है, उसके पास जाने की जरूरत नहीं, आधा मील दूर में जाओ तो भी उसका जहर इतना फैला हुआ है कि लोग बेहोश होके गिर जाया करते हैं, इसलिए बाबा इधर मत जाओ। पता नहीं भगवान महावीर की प्रज्ञा अंतर्मन से क्या जवाब देती है। मैं जाऊं और जाकर शायद कभी ऐसा भी हो सकता है कि जहर पर अमृत जाए और जहर की चेतना को खत्म कर दे। महावीर निकल पड़ते हैं, उस छोटे रास्ते पर शॉर्टकट निकल पड़ते हैं, और वही हुआ। जैसे ही थोड़ा आगे बढ़े उन्हें एहसास होने लगा कि जहर हवाओं में फैला हुआ है, फिजाओं में फैला हुआ है, आसपास के वातावरण में, क्योंकि पत्ते तक सूखे हुए थे। जब हम भी कलकत्ता की यात्रा पर गए थे और बिहार के उसी ग्राम से होकर हमारा जब जाना हुआ तो हमने देखा आज भी जहां वो सांप रहता था उसके आजू बाजू आधा किलोमीटर एरिया में लोग कहते हैं आज भी खेती नहीं होती है, इतना जहर मिट्टी में उसने डाल दिया था। महावीर उधर से निकले और वो सांप सामने प्रकट हुआ। वो सोचकर घबराया सांप, आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ कि जंगल से कोई गुजरा हो और जिंदा जा रहा हो, ये आदमी जिंदा कैसे बच गया। लेकिन शांत मूर्ति महावीर चलते चलते उस नागराज के पास पहुंचते हैं। नागराज उन्हें देखता है, उनकी आंखों में जहर फेंकना चाहता है, पर याद रखना जिसके भीतर प्रेम की गंगा बहती हो, जिसके भीतर शांति क्षमा अमृत बह रहा हो, भला कोई जहर उस पर क्या प्रभाव डालेगा। और आपने वो घटना सुनी होगी जब वो डंक मारता है, कहां पर? महावीर के अंगूठे पर। अब आप में से कोई बताएगा कि जब वो डंक मारता है तो अंगूठे में से क्या निकल कर आता है? दूध की धार निकल कर आती है। पहली बात तो मैं यहीं से आपको बताऊं, कई लोग पूछा करते हैं साहब ये तो असंभव है, मनुष्य के शरीर में से दूध कैसे निकल सकता है? अरे अंगूठे में डंक मारा तो खून आना चाहिए, ये तो अतिशयोक्ति वाली बात हो गई। मैं कहा करता हूं, हम लोग एक बार अहमदाबाद में थे तो एक डॉक्टर ने हमसे कहा था, महाराज ये बात गले नहीं उतरती कि अंगूठे पे डंक मारो और उसमें से क्या आ जाए, दूध निकल कर आ जाए। ये तो दुनिया में आज तक नहीं सुना। माना कि गौ माता या माता के दूध आता है बच्चों के लिए, पर ये मनुष्य के शरीर में से, ये पुरुष के शरीर में से और अंगूठे में से दूध, ये तो असंभव है। हमने बात कही थी, मैंने कहा भाई एक बात बताओ, माँ के दूध कहाँ से पैदा होता है? तो कहा जब बच्चा पैदा होता है ना, तो माँ के मन में इतनी ममता पैदा होती है, उस ममता के चलते उसके शरीर के रासायनिक परिवर्तन होते हैं, जिससे क्या होता है, खून भी दूध में बदलना शुरू हो जाता है। तो हमने कहा था एक एक संतान के प्रति जब प्रेम पैदा होता है, ममता पैदा होती है, समत्व पैदा होता है, लाड़ प्यार दुलार पैदा होता है, तो मां का खून भी दूध में बदल जाता है। जिसके जीवन में पूरे समष्टि दुनिया के प्रति प्रेम बढ़ा हुआ है, उसका शरीर में खून अगर दूध बने तो कौन सी बड़ी बात है, और वो खून दूध बन जाता है। इससे पहले भगवान श्री महावीर संत बनने के लगभग पांच महीने के बाद अखंड मौन व्रत ले लेते हैं कि जब तक मुझे परम ज्ञान प्राप्त नहीं होगा मैं अपना मुंह नहीं खोलूंगा। लेकिन जब वो चंड कौशिक नाग, मैं बता रहा हूं, जिंदगी में किसी भी इंसान के जीवन में संबोधि की जरूरत क्यों होती है? बिना संबोधि इंसान न घर में जी सकता है, न संसार में जी सकता है, न संत जीवन में जी सकता है, न साधना कर सकता है, न रोटी खा सकता है, न चल सकता है, न फिर सकता है, न कोई काम अच्छे ढंग से नहीं कर सकता जब तक व्यक्ति के साथ संबोधि न होगी। इसलिए संबोधि केवल एक आसन पर बैठने की कला नहीं, संबोधि तो जिंदगी को जीने की कला है। और कहते हैं तब वो नागराज जब भगवान श्री महावीर के अंगूठे पे डंक मारता है और उसमें से दूध की धार निकल कर आती है, वो चौंक जाता है, भगवान की आंख से आंख मिलाता है। तब भगवान हाथ यूं करके कहते हैं, चंड कौशिक बुझ, बुझ यानी बोधि को प्राप्त कर। बोधि का मतलब संबोधि को प्राप्त कर, संबोधि का मतलब अपने विवेक को जागृत कर। तू कौन था, तू क्या हो गया। तब वो संबोधि की चेतना एक नागराज को मिलती है और वो नागराज अपने पीछे की तरफ लौट कर जाता है, पूर्व जन्म को याद करता है, देखता है कि मैं एक संत था और मासक्षमण यानी तीस उपवास करने वाला महान तपस्वी संत था। इतना ही नहीं, मैं अपने तीस उपवास की पूर्णता पर आहार के लिए निकला था और मेरे पांव के नीचे एक मेंढक आकर मरा था। मेरे शिष्य ने मुझे टोका था कि गुरुदेव आपके पांव के नीचे एक मेंढक आकर मर गया है, आप आलोचना कर लीजिए, आप आलोचना कर लीजिए, आप प्रायश्चित कर लीजिए, आप अपने मन को निर्मल कर लीजिए, आप प्रतिक्रमण में दोष रहित अपने अंतर्मन को कर लो। लेकिन गुरु स्वीकार नहीं करता, कहता है हट, मेरे पांव के नीचे कोई मेंढक वेंढक नहीं मर सकता। सुबह कहता है, दोपहर कहता है, सांझ कहता है, तब गुरु का पारा चढ़ जाता है। जब रात को भी प्रतिक्रमण करते समय शिष्य वापस याद दिलाता है, गुरुदेव मैंने आंख से देखा था आपके पांव के नीचे मेंढक फिसला और मर गया था। गुरु को आता है गुस्सा। मैंने कहा ना क्यों जरूरत है संबोधि की। संत जीवन में भी जब संबोधि हाथ से निकलती है तो मासक्षमण का तपस्वी संत डंडा हाथ में लेता है और अपने शिष्य की पिटाई करने चल पड़ता है। शिष्य दौड़ जाता है, जहां संत ठहरे उस भवन में खंबा है, खंबे से सिर टकराता है, ब्रेन हैमरेज होता है, गुरु के प्राण निकल जाते हैं, शिष्य बाहर निकल जाता है। संबोधि के अभाव में मासक्षमण मासक्षमण की तपस्या करने वाला एक संत, एक एक साधु, एक सन्यासी, एक भिक्षु, एक निर्ग्रंथ संत भी मरकर सांप बन जाता है। और वही सांप चंड कौशिक सांप बनता है जो भगवान महावीर को क्या मारता है? डंक मारता है। लेकिन जब भगवान महावीर उसे संबोधि का पाठ पढ़ाते हैं, प्रज्ञा का पाठ पढ़ाते हैं, विवेक का पाठ पढ़ाते हैं, उसके आत्मबोध को जगाते हैं, उसके भीतर की प्रज्ञा को जागृत करते हैं, उसे आत्मज्ञान देते हैं, उस आत्मज्ञान का नाम होता है संबोधि। और उसी संबोधि से उस नागराज सांप चंड कौशिक की अंतर प्रज्ञा जागृत होती है, वो शांत हो जाता है, वो वहीं शांत हो जाता है। लोग आ रहे हैं, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, वो किसी को डंक नहीं मारता, शांत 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 हो जाता है। कहते हैं वो सात दिन तक और जीता है। लोग आकर घी चढ़ाते हैं, तेल चढ़ाते हैं उस पर कि ये नागराज ऐसे कैसे हो गया। कोई आकर दूध चढ़ाता है, चींटियां आ रही है, कीड़े आ रहे हैं, मकोड़े आ रहे हैं, सब उसको काट रहे हैं, पर उसे पता है क्रोध किया तो सांप बना। अब शांत रहकर वो अपना भविष्य देखना चाहता है। और मैं आपको संबोधि की सीख इसलिए देना चाहता हूं, जिंदगी का हिस्सा संबोधि को बनाना चाहता हूं, क्योंकि वह नागराज संत मरकर सांप बन गया, संबोधि का अभाव था और सांप के जीवन में संबोधि आ गई तो मरकर उच्च कुल में देवता के रूप में उसका जन्म हो जाता है। यह है संबोधि का परिणाम। ये व्यक्ति के विवेक को जगाती है, व्यक्ति की प्रज्ञा को जगाती है, व्यक्ति के आत्मबोध को देती है। इसलिए हमारे जो जीने की कला के प्रवचन आप सुनते हैं ना, पूरे दुनिया भर में पॉपुलर प्रसिद्ध है, ये जीने की कला और कुछ नहीं है, संबोधि पूर्वक जीने की कला है। किसने कहा कि इंसान को पति पत्नी बनकर जिंदगी नहीं जीना चाहिए? किसने कहा कि व्यक्ति को संसार में नहीं रहना चाहिए? अरे भाई, संसार में जन्मे हैं तो संसार में रहेंगे, जाएंगे कहां? भले ही संत लोग कह दे संसार ये है वो है वो है, पर दुनिया का हर संत आखिर जन्मा तो संसार में है ना। तीर्थंकर हो या पैगंबर, है तीर्थंकर हो या पैगंबर, अवतार हो या सिकंदर, दुनिया में ऐसा कोई नहीं है जो आसमान से टपक कर आया हो। सबके जन्म लेने की एक जैसी प्रक्रिया रही है। जो जुग्गड़ झोंपड़ बस्ती में रहता है ना, कच्ची बस्ती में नाले के किनारे, उसकी मां के पेट में बच्चा भी वैसे ही रहता है जैसा अरबपति खरबपति राजा महाराजा के महारानी के कोख में रहता है। जन्म लेने का तरीका पूरी ब्रह्मांड में एक जैसा है। और मरने के बाद क्या बोलो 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 बोलो, हैं? राम राम सत तूली लगाने की परंपरा भी एक जैसा। ठीक है, कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता कि कोई बहुत बड़ा अमीर आदमी मर जाए तो चंदन की लकड़ियों से दाह संस्कार हो जाए, और कोई गरीब मर जाए तो सामान्य लकड़ियों से हो जाए, पर जन्मने और मरने की परंपरा एक जैसी है। इसलिए जन्म और मृत्यु के पार मनुष्य का जो जीवन है, उस जीवन को जीने की कला ही जीने की कला है, और उसी का नाम संबोधि है। इसलिए एक लाइन में समझ लें संबोधि का मतलब विवेक पूर्वक, बोल लो, विवेक पूर्वक, प्रज्ञापूर्वक अपने जीवन को जीना।
इसी का नाम संबोधि है। संबोधि साधक को गुस्सा नहीं आएगा, पक्की बात है। अगर आ गया तो समझ लो कि उसके भीतर संबोधि घटित हुई नहीं है। संबोधि साधक के भीतर कभी ईर्ष्या पैदा नहीं होगी, कभी कलह पैदा नहीं होगा, कभी वैर विरोध पैदा नहीं होगा, कभी मानसिक दूरियां पैदा नहीं होगी, कभी राग द्वेष पैदा नहीं होगा, कभी मोह मान माया काम वासना का भूत सवार नहीं होगा, क्योंकि प्रज्ञा जिस व्यक्ति के साथ रहती है, कहते हैं ना, भगवान श्री बुद्ध का शिष्य जब उनके पास आया और आकर कहा कि भगवान मुझे अब आपके परम ज्ञान को फैलाने के लिए दुनिया में जाना है, तो मैं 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 क्या करूं, कैसे जाऊं, अगर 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 रास्ते में मुझे महिलाएं नजर आए तो मुझे क्या करना चाहिए? सुनिएगा। तो भगवान ने कहा अगर सामने महिलाएं आए तो रास्ता बदल लेना। क्या? रास्ता बदल लेना। कहीं उन्हें देखकर तुम्हारा मन फिसल गया तो साधना दो मिनट में चकनाचूर हो जाएगी। अरे जो संत लोग चावल भात घास और जंगल की चीजें खा करके अपना जीवन जिया करते थे, अगर वे विश्वामित्र जैसे संत भी एक निमित्त को पाकर फिसल गए तो हम जो दुनिया के माल मलिंदे खाते हैं उनके फिसलने में कितनी देर लगेगी। तो बुद्ध ने उनकी प्रज्ञा को जगाते हुए कहा कि बेटा ध्यान रखना, अगर सामने से महिलाएं आती हो तो अपने रास्ते को बदल लेना, ताकि निमित्त सामने आएगा तो जिंदगी प्रभावित होगी ना, निमित्त आएगा नहीं तो खेल खत्म, पैसा हजम। तो कहा अगर ऐसा ना हो कि रास्ता बदला जाए, क्या अगर ऐसा ना हो कि रास्ता बदला जाए, क्योंकि अब आमने सामने जाना पड़ेगा, एक ही रास्ता है। तो कहा भले ही एक ही रास्ते जाना पर उनको देखना मत। कहा अगर ऐसा ना हो कि बिना देखे निकल जाए, अब ये सामने आ रहा है, अब आंख बंद करके जाऊंगा तो उसी से टकरा जाऊंगा, है? और बेवजह है कोई सिरपच्ची मूल हो जाएगी। तो कहा ठीक है देखना पर छूना मत। क्या कहा बुद्ध ने? छूना मत। कहा भगवान ऐसी भी व्यवस्था आ जाए कि बिना छुए काम न चले, समझ लो वो गिर पड़ी है, बीमार हो गई है, घायल हो गई है, अब ऐसा तो है नहीं किसी घायल इंसान को यूं ही छोड़कर निकल जाएंगे। तब भगवान श्री बुद्ध ने दुनिया का वो महान शब्द उस एक शिष्य के माध्यम से पूरी मानवता को दिया था, और वो शब्द था संबोधि। कहा बेटा जा, आराम से जा, देखना, छूना, उठाना, जो इच्छा हो सो करना, पर अपने विवेक और संबोधि के दीप को भीतर जलाए रखना, ताकि जिंदगी में कभी अंधेरे रास्ते पे ना चल जाए। संबोधि व्यक्ति को उजालों के रास्ते पर लेकर जाता है। संबोधि का मार्ग व्यक्ति को किधर लेकर जाता है? उजाले के रास्ते पर लेकर जाता है। अंधेरे के रास्ते पर कभी भी संबोधि का मार्ग लेकर नहीं आएगा। वो कहते हैं ना, जहां राम तहां काम नहीं, जहां काम नहीं राम, तुलसी दोनों ना रहे एक ठाम दो नाम। भाई जहां काम है वहां राम नहीं रहेंगे। कैसे बताऊं आपको कि जब रावण ने बहुत सारे प्रयास कर लिए थे, लंकाधिपति रावण ने किस काम के लिए? सीता को हम्म क्या करने के लिए? पाने के लिए, लुभाने के लिए।
मतलब कैसे कहूं, भले हम रावण को बेईमान कह दिया, पर इतना भी बेईमान नहीं था, वो फिर भी ईमानदार रहा कि जब तक सामने वाले का मन ना होगा मैं अपना एक कदम भी नहीं बढ़ाऊंगा। ये तो ईमानदारी के लिए रावण के लिए भी ताली बजाई देनी चाहिए, ठीक है। तो किसी ने उसे सलाह दी, एक काम कर, कि क्या, कि मैंने हजार उपाय कर लिए, कोई भी उपाय सफल नहीं हुआ। तो कहा एक उपाय कर, इससे सफल हो जाएगा। क्या? कि एक उपाय कर, तू राम का चेहरा बना ले, तेरे पास तो हर चेहरा बनाने की सिद्धि है, तू तो जो सोचे तेरा वो चेहरा हो जाता है। जब जो संत का चेहरा बनाकर उसका अपहरण कर सकता है तो राम का चेहरा बना ले। अरे रावण ने कहा, बुद्धू ये काम मैं पहले ही कर चुका हूं, तू मुझे क्या बता रहा है? क्या कहा? ये काम मैं पहले ही करके जा चुका हूं, सीता के पास पहले ही मैं जा चुका हूं, राम का रूप बना के जा चुका हूं, पर दिक्कत यह है मैं जैसे ही राम का रूप बनाता हूं तो भीतर का काम मेरा खत्म हो जाता है। समझ में आई? मैं जैसे ही किसका किसका राम का रूप बना लूं तो जो काम भीतर जगता है ना, वासना भीतर जगती है ना, जो भीतर में गलत भाव जगते ना, वो भाव खत्म हो रहे हैं। अब करूं तो क्या करूं? रावण बनूं तो सीता को पाने का मन होता है, राम बनूं तो पराई स्त्री में भी भगवान नजर आता है। मैं ये कहना चाहता हूं, जब व्यक्ति के भीतर संबोधि की प्रज्ञा जागृत हो जाती है, संबोधि का जीवन जीने के लिए अब मैं आपको पांच चरण दे रहा हूं। और सबसे पहला चरण, सबसे पहला अगर कोई चरण है जिसको हम जीवन में अगर जी लेते हैं तो जीवन का हर पल, हर क्षण शांति से, सफलता से, प्रेम से, आनंद से, स्वास्थ्य से स्वस्थ रहकर और बिल्कुल निरोगी रहकर मन को आनंद भाव से भरकर हम जीवन को जी सकते हैं। और वो पहला चरण है संबोधि हमें जीवन का पहला मार्ग देती है और वह है सकारात्मक सोच। चलो हम एक काम करते हैं, हम संबोधि में है ना तो सारी बातें अब स से समझते हैं। पहली चीज सोच अच्छी हो, दूसरी चीज स्वभाव अच्छा हो, तीसरी चीज शब्द अच्छे हो, चौथी चीज संबंध अच्छे हो और पांचवी चीज संस्कार अच्छे हो। पहला शब्द मैंने क्या कहा? सोच। अच्छी चीज है ये, यही आदमी को गिराती है, यही आदमी को उठाती है। रावण के रावण बनने में किसी और का हाथ नहीं था, <laughs> सोच का हाथ था। तो राम को राम बनने में कोई पड़ोसी का हाथ थोड़ी था, उनकी अपनी सोच का हाथ था। समझ में आई? अगर दुनिया में हिटलर हिंसक बना तो उसकी सोच का परिणाम है, और दुनिया में अगर महावीर अहिंसा के उपासक बने तो ये उनकी सोच का परिणाम है। ये सोच का परिणाम है कि एक आदमी, आ, एक आदमी मतलब ककड़ी को भी अगर काटता सुधारता है तो हजार बार सोचता है कि कहीं जीव का हनन ना हो, और एक आदमी बकरे को भी काटता है तो सोच नहीं पाता। यह सोच का परिणाम है।
सोच ही है जो हमारे संबंधों को मीठा बनाती है और सोच ही है जो संबंधों को तलाक तक लेकर जाती है। बस इस सोच में थोड़ा सा फर्क है, जब हमारी सोच पॉजिटिव बनती है तो हम दूसरों को भी अपना बनाने में सफल हो जाते हैं। जब हमारी सोच नेगेटिव बननी शुरू होती है तो अपने भी हमें पराये लगने शुरू हो जाते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि आप अपने बच्चों को हजार बार समझाते हैं, बेटा तू गलत रास्ते जा रहा है, बेटा तू ऐसा मत कर, बेटा तेरे कारण तेरा वंश, तेरी कुल, तेरी कीर्ति, पता नहीं हमने कितने ऊंचे अरमान पालकर तुम्हें बड़ा किया है, पैदा किया है, पाल पोस कर तैयार किया है, ये दिन देखने थोड़ी किया कि तू इस तरह भटक जाएगा। पर क्या वो समझ पाता है? समझ पाता है? हजार बार समझा दो, लाख बार समझा दो, उसे तो वो एक भूत सवार है, वो भूत ही दिखता है, इसके अलावा उसे कुछ नहीं दिखता। तब हम क्या कहते हैं, लगता है इसको कोई शनि की दशा लग गई है। कहते हैं ना, ये शनि नहीं है, न तो शनि के दशा है न मणि के दशा है, ये सोच है। जब सोच आदमी की गिरनी शुरू होती है, जब सोच आदमी के नेगेटिव होती है, जब सोच आदमी के नकारात्मक होती है, तो जैसे ज्वरग्रस्त व्यक्ति को अच्छी दवा भी कड़वी लगती है, अच्छी नहीं लगती है, ऐसे ही सोच जिसकी नकारात्मक हो जाए उसे कितनी भी अच्छी सीख दे दी जाए पर उस आदमी को सुहाती नहीं है। उसे वही वही अच्छा लगता है जो उसे वो जिसके साथ उसका वो हो गया नेगेटिव रास्ता, वो जो समझाता है उसे वही अच्छा लगता है। इसके अलावा हजार लोग मिलकर समझा दें, कितने लोग? हजार लोग मिलकर समझा दें, पर मक्का किया, हज किया, बन के आया हाजी, और आजमगढ़ में जब से लौटा फिर पाजी का मक्का किया और आगे हज किया और बन के आया हाजी। ये आजमगढ़ शब्द क्यों पैदा हुआ है? ये इसलिए कहा गया प्रतीकात्मक कि आदमी मक्का हज का मतलब नहीं है कि आदमी संबोधि धाम भी जाके आ गया, पालितना भी जाके आ गया, हरिद्वार भी जाके आ गया, सम्मेद शिखर भी जाके आ गया, तिरुपति भी जाके आ गया, हजार हजार संतों के पास भी जाके आ गया, पर जब तक ये न सुधरी, क्या मन ना रंगाए रंगाए जोगी कपड़ा, कि जब तक मन न सुधरा तो काहे जितने कपड़े बदल ले कोई फर्क नहीं पड़ता। वेश बदला, एड्रेस बदला, परिवेश बदला, पर अपनी सोच को न बदला तो सब बदले हुए बेकार चले गए। तो कहा मक्का किया, हज किया और बन के आया हाजी। यानी <laughs> सब वो एक बार क्या हुआ, एक विदेश यात्रा पर भारत से कोई मंत्री जी जा रहे थे और संयोग से उनकी फ्लाइट में, उनके हवाई जहाज में एक बिल्ली भी चढ़ गई। अब चढ़ गई सो चढ़ गई। अब उन सब लोगों ने देखा यार बिल्ली आ गई है तो चलो इसको भी लंदन घुमा के ले आएंगे। अब लंदन में बहुत बड़ा अधिवेशन रखा हुआ था, बहुत सारे विश्व भर के सारे राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, विदेश मंत्री, हजारों हजार लोग वहां पर इकट्ठे थे। बहुत बड़ा एक सभागार में पूरे विश्व भर का वो कार्यक्रम था। बिल्ली को भी वहां ले जाया गया, वो भी बेचारी वहां रही, वो भी कार्यक्रम में पूरा हिस्सा लिया, वापस आई और जैसे ही दिल्ली पर उतरी इंदिरा गांधी एरोड्राम पर जैसे वो बाहर निकली तो पत्रकारों ने उसको घेरा। किसको? मंत्री जी को नहीं, किसको? बिल्ली को घेरा। अरे यार इससे सुनो अनुभव। तो बिल्ली को पूछा, भाई बिल्ली तू वहां घूम के आई, इतना बड़ा कार्यक्रम तू देख कर आई, तूने वहां क्या क्या देखा? बिल्ली ने कहा सच्ची बताऊं, अपने वाले जो विदेश मंत्री बैठे थे ना, उनके बिल्कुल नीचे एक चूहा बैठा था, मैं तो तीन घंटे तक उसी को देखते रही, इसके अलावा कुछ नहीं देखा। मक्का किया, हज किया और बन के आया हाजी। और आजमगढ़ से जब तक व्यक्ति के नजरें नहीं सुधरेगी, सोच नहीं सुधरेगी, मानसिकता नहीं सुधरेगी, अंतर्दृष्टि नहीं सुधरेगी, लाख उपाय कर ले परिणाम नहीं आएगा। इसलिए परिणाम पाने के लिए आदमी की अंतर्दृष्टि निर्मल होनी जरूरी है और उसी अंतर्दृष्टि का नाम है सोच, जिसे भगवान श्री महावीर ने सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान शब्द कहा है। उसी को आज हम आज की भाषा में समझ लें, सम्यक सोच होनी चाहिए।